नमस्कार, जय माता दी। मित्रों, आज मैं एक विशेष विषय पर बात करने वाला हूं। जैसा कि आपको बता दूं कि आज कई दिनों से लगातार चर्चा चल रही थी और इस बारे में हम सोच रहे थे कि हम कौन से विषय पर आपको आपसे बात करें, कौन से विषय पर आपको हम एक अच्छा सा टॉपिक लेकर के आपको बताएं और उस पर ज्ञान दें आपको हम। तो आज हमारा विषय है विवाह में बाधा, वैवाहिक बाधा एवं उसका उपाय। विवाह में कौन सी बाधा आती है, किन ग्रहों की वजह से आती है, उसके कारण जन्म कुंडली में स्थित विराजमान कौन से ग्रह होते हैं और उनका प्रभाव एवं महत्व किस प्रकार आपके जीवन पर पड़ता है। तो आज हम उस विषय में चर्चा करने वाले हैं। इससे पहले चर्चा करें, आपसे बता दें कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो आप इस kalyanmastu चैनल पर इसको सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर करें अपने मित्रों के ग्रुप में, व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, जहां भी आपको जैसा भी ठीक लग रहा है आप ज़रूर शेयर करें, लाइक करना बिल्कुल न भूलें। किसी विषय की जिज्ञासा है, आपको आशा है, किसी विषय पर आपको वीडियो चाहिए या बात करनी है, आप हमें कमेंट कर सकते हैं। जन्म कुंडली बनवानी है, जन्म कुंडली नहीं बनी है, आप उस पर भी हमें आपका नाम, date of birth, time of birth, place of birth, ये डिटेल्स, साथ साथ पारिवारिक विवरण जैसे कि आपके दादाजी का नाम, पिताजी का नाम, माताजी का नाम और आपका गोत्र जो भी है आप मुझे भेज सकते हैं। जन्म कुंडली आपके एड्रेस पर, जो भी एड्रेस मुझे आप देंगे वो बना के संस्थान द्वारा भेज दी जाती है। और किसी विषय की आशा जिज्ञासा है, जन्म कुंडली दिखानी है तो उस पर भी आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। हमारी फीस होती है, बिना फीस के हम कुंडली बिल्कुल नहीं देखते, ये आपको बता दें। तो प्रारंभ करते हैं विषय की तरफ कि अगर विवाह बाधा आपकी कुंडली में बन रही है, कोई लड़का है या लड़कियां, किसी कोई भी हो, समान रूप से ये योग लागू होते हैं। सिर्फ अंतर ये होता है कि लड़कियों की कुंडली में गुरु की स्थिति पर विचार होता है कि गुरु कुंडली में किस कंडीशन पर और किस स्थिति पर बैठा हुआ है। लेकिन लड़कों की कुंडलियों में शुक्र ग्रह पर विचार होता है कि शुक्र कैसा है और किस तरह का बैठा हुआ है। तो आपको ये भी ध्यान देना होगा कि कुंडली में सप्तम भाव, जो कुंडली का सबसे नीचे वाला भाव होता है, ये सप्तम भाव कहते हैं। सप्तम भाव में कोई ग्रह ना हो या सप्तम भाव का स्वामी बलहीन हो, सप्तम भाव पर शुभ ग्रहों की दृष्टि ना हो, तो अच्छा पति या पत्नी मिल पाना संभव नहीं होता, ऐसा कहते हैं, ऐसा ज्योतिष की विचारधारा है। साथ साथ सप्तम भाव में बुध शनि की युति हो, यानी बुध शनि का योग हो रहा हो, और इस योग पर दाम्पत्य सुख में कुछ न कुछ कमी जरूर होती है। सप्तम भाव में यदि सूर्य, शनि, राहु, केतु आदि से भी एक अधिक ग्रह हो अथवा इनमें से एक अधिक ग्रहों की दृष्टि भी हो तो भी दाम्पत्य सुख में दिक्कत आती है, यानी दाम्पत्य सुख बिगड़ जाता है। मित्रों, यदि कुंडली में सप्तम भाव पर शुभाशुभ ग्रहों की दृष्टि हो या प्रभाव हो तो पुनर्विवाह की संभावना भी होती है। नवांश कुंडली में यदि मंगल या शुक्र का राशि परिवर्तन हो रहा हो या जन्म कुंडली में चंद्र, मंगल, शुक्र संयुक्त भाव से यानी एक साथ सप्तम भाव में विराजमान हो तो ये योग कहीं न कहीं चरित्रहीनता का कारण बनाते हैं और इस कारण दाम्पत्य सुख बिगड़ जाता है, दाम्पत्य जीवन बिगड़ जाता है। यदि जन्म लगन या चंद्र लगन से सातवें या आठवें भाव में पाप ग्रह बैठे हो या आठवें भाव का स्वामी सातवें भाव में हो तथा सातवें भाव के स्वामी पर पाप ग्रहों की दृष्टि हो तो दाम्पत्य सुख की कल्पना करना बड़ा ही मुश्किल है। कोई कितना विचार करे कि हाँ उपाय भी करे, लेकिन कहीं ना कहीं कमियां रह ही जाती हैं। मित्रों, यदि नवम भाव या दसम भाव के स्वामी अष्टमेश या षष्ठेश यानी अष्टम भाव के मालिक या छठे भाव के मालिक के साथ विराजमान हो, स्थित हो या लग्नेश तथा शनि बलहीन हो, चार या चार से अधिक ग्रह कुंडली में कहीं एक स्थान पर विराजमान हो अथवा देशक्राण कुंडली में चंद्रमा शनि के देशक्राण में आ गया हो और नवांश कुंडली में मंगल के नवांश में शनि हो और उस मंगल की दृष्टि हो या सूर्य गुरु चंद्रमा से एक भी ग्रह बलहीन हो तो लगन में, दसम में या 12वें भाव में हो और बलवान शनि की पूर्ण दृष्टि हो तो ये योग जातक या जातिका को सन्यासी प्रवृत्ति देते हैं या फिर वैराग्य भाव के कारण अलगाव की स्थिति पैदा कर देते हैं। विवाह की ओर उनका लगाव बहुत ही कम होता है, गृहस्थ जीवन की तरफ बढ़ते ही नहीं है। मित्रों, यदि लग्नेश भाग्य भाव में हो अथवा नवमेश पति स्थान में स्थित हो, ऐसी लड़की भाग्यशाली के पति के साथ स्वयं भाग्यशाली होती है। उसको अपने कुटुंबी सदस्यों द्वारा एवं समाज द्वारा पूर्ण मान सम्मान दिया जाता है। इसी प्रकार यदि लग्नेश, चतुर्थेश तथा पंचमेश त्रिकोण या केंद्र में विराजमान हो तो बिल्कुल ऐसा ही फल मिलता है।
मित्रों, यदि सप्तम भाव में शनि और बुध एक साथ हों और चंद्रमा विषम राशि में हो तो दाम्पत्य जीवन कलहयुक्त बन जाता है और अलगाव की भावना भी बन जाती है, अलगाव की संभावना भी तैयार हो जाती है। यदि किसी लड़की की कुंडली में सप्तम भाव सप्तमेश एवं गुरु तथा जातक की कुंडली में सप्तम भाव सप्तमेश एवं शुक्र पाप प्रभाव में हो तथा द्वितीय भाव का स्वामी छठे या आठवें या 12वें भाव में विराजमान हो, इस योग वाले जातक या जातिकाओं को, लड़का लड़की कोई भी हो, अविवाहित ही रहना पड़ता है। ऐसे योग अक्सर देखे गए हैं। मित्रों, शुक्र गुरु बलहीन हो या अस्त हो, सप्तमेश भी बलहीन हो या अस्त हो। सप्तमेश का नाम क्यों आ रहा है? क्योंकि सप्तम भाव ही तो दाम्पत्य जीवन का कारक होता है विशेष रूप से। तो बलहीन या अस्त हो तथा सातवें भाव में राहु एवं शनि की स्थिति हो तो विवाह नहीं हो पाता, कोई ना कोई बाधाएं आके अटक जाती हैं। मित्रों, लगन या दूसरा भाव, लगन यानी सबसे ऊपर बीच का भाव और लगन से अगला जो भी कॉलम है, जो भी बॉक्स है, जो भी खाना है, तो लगन या दूसरा भाव और सप्तम भाव पाप ग्रहों से युक्त हो और उन पर शुभ ग्रहों की पूर्ण दृष्टि न हो तो भी विवाह में बाधा आती है, विवाह नहीं होता है। मित्रों, यदि शुक्र, सूर्य तथा चंद्रमा पुरुषों की कुंडली में यानी लड़की कुंडली में तथा सूर्य, गुरु, चंद्रमा महिलाओं कुंडली में एक ही नवांश में हो तथा छठवें, आठवें तथा 12वें भाव में हो तो भी विवाह का योग नहीं बनता है। इस प्रकार ज्योतिषीय ग्रंथों में अनेकानेक सुयोग और कुयोग मिलते हैं जो या तो विवाह होने के नहीं देते अथवा विवाह हो भी जाए तो दाम्पत्य सुख को तहस नहस कर देते हैं, या दाम्पत्य सुख को तरीके से होने नहीं देते। ये तो बात रही योग की कि कुंडली में कौन से योग कैसे होते हैं, लेकिन उसके लिए कुछ न कुछ उपाय भी होते हैं, कुछ न कुछ समाधान भी होते हैं। तो हम बात करेंगे आपसे समाधान के बारे में अगली वीडियो में। आप हमारी अगली वीडियो का प्रतीक्षा कीजिए। वीडियो हमारी होगी कि विवाह में बाधा निवारक कुछ विशेष उपाय, तो आप उसको जरूर देखें। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।